Hello and welcome back students. हम लोग पढ़ रहे थे CG board class tenth science chapter six electric current and circuit. ये इस लेसन का थर्ड वीडियो है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Combination of resistances. इससे पहले के दो वीडियोस में हम लोग इसके सामने का सारा पोर्शन जो है वो कवर कर चुके हैं। उन दोनों वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं Combination of resistance से। As we know a complete circuit made up of is made up of many components. जो एक कंप्लीट सर्किट होता है ना, वो बहुत सारे कंपोनेंट्स से मिलकर के बना हुआ होता है, तभी उसमें से जो करंट है वो फ्लो होता है। अब ये जो कंपोनेंट्स है इस सर्किट के वो क्या-क्या हैं, तो resistance, bulb, cell, connecting wires etcetera, ये सारे जो हैं वो क्या हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट के कंपोनेंट्स हैं। अब जब ये सर्किट में इन सारी चीज़ों को हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं, तब अगर एक से ज़्यादा रेजिस्टेंस अगर उसमें प्रेजेंट है तो उनको दो डिफरेंट तरीक़ों से कंबाइन कर सकते हैं, दो डिफरेंट तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। और उसके तरीके हैं, एक है Series Combination और एक होता है Parallel combination. पहले पढ़ते हैं Series Combination के बारे में। तो किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जब हम लोग कोई एक रजिस्टर जो है उसका जो सेकेंड एंड होगा, जैसे एक रजिस्टर है यहाँ पे दिख रहा है आपको, तो रजिस्टर का जो सेकेंड एंड होगा उसको हम लोग क्या किए हैं, नेक्स्ट वाले रजिस्टर के फर्स्ट टर्मिनल से कनेक्ट किए हैं। ठीक है, ये रजिस्टर है तो इसका जो सेकेंड वाला टर्मिनल है उसको नेक्स्ट वाले के फर्स्ट वाले टर्मिनल से कनेक्ट किए हैं। फिर अब नेक्स्ट वाले का सेकेंड टर्मिनल थर्ड वाले के फर्स्ट टर्मिनल से कनेक्ट किए हैं। तब ऐसे करते करते जब हम लोग इनको कंबाइन करते हैं तो इस टाइप के कॉम्बिनेशन को बोला जाता है Series Combination. और ये जो है वो एक्सटेंड कर सकते हैं हम लोग जितना रिक्वायर्ड है उतना। Series Combination को कितना भी आप एक्सटेंड, एक्सटेंड कर सकते हो। और वहीं पे ये जो कॉम्बिनेशन है इसमें जो दूसरे कंपोनेंट्स लग रहे हैं उस इलेक्ट्रिक सर्किट में, जैसे कि सेल हो गया, स्विच हो गया, एम मीटर हो गया, इन सबको इन रजिस्टर्स के बीच बीच में ईजिली अटैच किया जा सकता है। तो यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है, इसमें आप मानो कि जो तीन रजिस्टर्स हैं उनको आर वन, आर टू और आर थ्री लेबल कर देते हैं। यहाँ पे दिया है, ऐसा लेबल कर दे रहे हैं। और क्या किए, तीनों को सीरीज़ में कंबाइन किए हैं। तब उस केस में जो सिंगल रजिस्टर होगा, अगर उसको हम लोग किसी, मतलब इस पूरे को अगर किसी एक सिंगल रजिस्टर से रिप्लेस किए करना चाहें, ठीक है, इन तीनों को किसी एक सिंगल रजिस्टर से रिप्लेस करना चाहें तो वो रजिस्टर जो है वो इसका हो जाएगा इक्विवेलेंट या फिर इफेक्चुअल रेजिस्टेंस। ठीक है, तीनों को किसी एक सिंगल से रिप्लेस करना चाह रहे हैं तो अब वो इक्विवेलेंट या फिर इफेक्चुअल रजिस्टर जो है वो कितने का होना चाहिए, तब उसके लिए हम लोग देखेंगे आगे का ये फार्मूला। यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है इस सर्किट से उसको ला-, मान लो कि हम लोग आई से डिनोट किए। अब ये जो सर्किट है उसमें same amount of current flow हो रहा है, आई क्या है, कांस्टेंट है यहाँ पे। तो Series Combination में ध्यान रखना हमेशा कि जो करंट है वो कांस्टेंट रहता है, सिंगल है आई।
सारे रजिस्टर के लिए अलग-अलग वोल्ट मीटर यहाँ पे लगा हुआ है, आर वन के लिए या आर टू के लिए या आर थ्री के लिए। तो यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है इस Series Combination में वो डिफरेंट रहता है। अब इस केस में तीनों पोटेंशियल डिफरेंस को मान लो कि आर वन का जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको वी वन ले लिए, ठीक है, आर वन के लिए वी वन ले लिए, आर टू के लिए वी टू ले लिए और आर थ्री के लिए वी थ्री ले लिए। तब ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग हम लोग को पता है V is equal to I R, तो क्या होगा, V one will be equal to I R one, V two will be equal to I R two और V three will be equal to I R three. ये आपका इक्वेशन वन बन जाता है। क्योंकि आई यहाँ पे कांस्टेंट है और आर हम लोग ले लिए, तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाहोगे तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा, V one plus V two plus V three. तो इस केस में आई, आई आर का क्या वैल्यू निकलेगा, I R one plus I R two plus I R three. अब आई कांस्टेंट है, आप उसको रिमूव कर दो तो सिर्फ आर के लिए, मतलब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर फाइंड करना हो तो क्या करना पड़ेगा, इंडिविजुअल resistances को टोटल करना पड़ेगा, सम करना पड़ेगा। इसलिए किसी भी Series Combination में जो टोटल रेजिस्टेंस होता है वो इक्वल होता है किसके, सम ऑफ ऑल resistances के, और इसी रेजिस्टेंस को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बोलते हैं, जिसको कि आर से डिनोट किया जाता है। अब इस Series Combination का जो मेन ड्रॉबैक है, यानी कि मेन लिमिटेशन है, वो ये है कि अगर इस सीरीज़ में कोई भी एक कंपोनेंट जो है इस सर्किट का, अगर वो मैल फंक्शन करने लगता है या फिर वो ब्रेक हो जाता है, ब्रोक हो जाता है, मान लो किसी भी तरीके से बस वो सही से काम नहीं कर रहा है, तो पूरा का पूरा जो सर्किट है वो ब्रेक हो जाएगा एंड इसके वजह से वहाँ से करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। वैसे ही सेम अगर एम मीटर या फिर वोल्ट मीटर जो है वो अगर रेजिस्टेंस ऑफर कर रहा है, दोनों ही चीज़ें तो करंट फ्लो के कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस ऑफर करती हैं, एम मीटर भी और वोल्ट मीटर भी, तो इसीलिए एम मीटर का जो रेजिस्टेंस होता है ना वो बहुत लो होता है। तो Series Combination में एम मीटर जो है वहाँ पे मैक्सिमम करंट को फ्लो होने देता है, लेकिन वहीं पे जो वोल्ट मीटर है उसको हमेशा पैरेलल ही कनेक्ट किया जाता है। Series Combination में भी जब वोल्ट मीटर लगाएँगे तो पैरेलल ही लगाएँगे, क्योंकि वो हाई रेजिस्टेंस ऑफर करता है और इसलिए वो लेस करंट को पास होने देता है। और हम लोग को तो करंट पूरा पास होने देना है यहाँ पे, इसलिए देखो वोल्ट मीटर को सारा यहाँ पे क्या लगाया है, पैरेलल लगाया है आर के साथ, और एम मीटर को ऐसे करके ला करके यहीं सीरीज़ में ही लगा दिया है। नेक्स्ट है Parallel combination. Parallel combination में जो फर्स्ट एंड होता है सारे रजिस्टर्स का, उनको एक साथ ज्वाइन कर देते हैं किसी एक सिंगल पॉइंट पे। जैसे यहाँ देखो तीन अलग-अलग रजिस्टर का फर्स्ट एंड जो है वो कंबाइन कर दिए हैं, एंड वैसे ही जो लास्ट एंड होगा रजिस्टर्स का उसको दूसरे पॉइंट पे, जैसे कि यहाँ पे। तो इसके वजह से ये जो सारे रजिस्टर्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल में आ जा रहे हैं, इसलिए इस टाइप के कॉम्बिनेशन को पैरेलल सर्किट बोलते हैं या फिर Parallel combination बोलते हैं।
अब यहाँ पे we can increase the number of components in the circuit as required. यहाँ पे भी हम लोग को जो जो कंपोनेंट्स ऐड करने हैं वो आराम से ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। अब अगर थ्री रजिस्टर्स जो हैं उनको हम लोग आर वन, आर टू और आर थ्री मेंशन कर दें, जिनको कि हम लोग पैरेलल में कंबाइन किए हैं, और साथ ही में जो सर्किट में बैटरी है, स्विच है, एम मीटर है, वोल्ट मीटर है, वो सबको ऐड कर दें तो एक पैरेलल सर्किट कंप्लीट हो जाता है। अब इस सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस है ना वो सेम रहेगा। जैसे कि Series Combination में करंट सेम रह रहा था, वैसे यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो सेम रहेगा। दिख रहा है ना, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक यहाँ पे सिंगल वोल्ट मीटर जो है लगा हुआ है, तो पोटेंशियल डिफरेंस सेम है, लेकिन करंट अलग अलग फ्लो हो रहा है, क्योंकि यहाँ से जब आया तो एक करंट यहाँ से फ्लो होगा, कुछ यहाँ से फ्लो होगा, कुछ यहाँ से फ्लो होगा, तो तीनों में अलग अलग करंट फ्लो हो रहा है। तो Parallel combination में वोल्ट जो है वो स्टेबल रहता है या कांस्टेंट रहता है वोल्टेज। अब इस केस में अगर हम लोग इसका ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग अगर इसको फिट करके देखें तो क्या फॉर्मूला बनेगा, जैसे करंट अलग अलग है तो आर वन के लिए आई वन ले लो, आर टू के लिए आई टू और आर थ्री के लिए आई थ्री। तब उस केस में आई के टर्म्स में अगर हम लोग लिखें तो I is equal to V upon R होता है ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग। तब यहाँ पे जब हम लोग नोट करेंगे तो I one will be equals to equal to V upon R one, I two will be equal to V upon R two and I three will be equal to V upon R three. अब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर निकालना चाहें, जिसको कि अगर आर से डिनोट कर रहे हैं, उस केस में क्या हो जाएगा कि आई जो है वो क्या है, I one plus I two plus I three, ठीक है। तो वी यहाँ पे कांस्टेंट है तो वी तो वैसे ही रख दिए, वी अपॉन आर अगर लिखेंगे V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. R के टर्म्स में लिखोगे तो one upon R will be equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो यहाँ पे अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो क्या दिख रहा है आपको, Series Combination में जो आर का वैल्यू लास्ट में आ रहा था वो क्या था, R one plus R two plus R three, यानी कि तीनों रेजिस्टेंस का जो भी वैल्यू आया होगा उन सबसे ज़्यादा इसका वैल्यू होगा। लेकिन वहीं Parallel combination में ये जो आर का वैल्यू है वो इन सब में जो सबसे छोटा वैल्यू होगा ना उससे भी छोटा रहता है। उसी चीज़ को यहाँ पे लिखा है, the equivalent resistance in a series combination is greater than the largest resistance. और वहीं पे Parallel combination में equivalent resistance is lower than the smallest resistance in the circuit. Next है Kirchoff's Rule. Parallel combination वाला जो डायग्राम था उसके अकॉर्डिंग अगर करंट को हम लोग आई से मेंशन करें, ठीक है, पॉइंट ए पे, जैसे जिस पॉइंट पे सारी चीज़ें एक साथ कंबाइन हो रही थी ना उसको पॉइंट ए ले लो, और फिर वापस उधर जाके कंबाइन हो रहा था उसको पॉइंट बी लिए हैं यहाँ पे। तो जहाँ पे सारे करंट जो है वो वहाँ से इमर्ज होना स्टार्ट हो रहे हैं, थ्री डिफरेंट ब्रांचेस में जा रहा है कौन, आई, थ्री डिफरेंट ब्रांच में जा रहा है, आई वन, आई टू और आई थ्री में। तब उस केस में उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक तो ये सिंपल था, आई था, यही आई जो है वो आई वन, आई टू और आई थ्री में डिवाइड हो गया है, तो I will be equal to I one plus I two plus I three, यानी कि अगर इन पूरे को हम लोग एक साइड शिफ्ट कर दें तो I minus I one minus I two minus I three will be equal to zero.
वहीं पॉइंट बी पे क्या हो रहा है कि ये तीनों जाकर के कंबाइन हो रहे हैं और फिर यहाँ से जो करंट आ रहा है उसको हम लोग आई बोल रहे हैं। तब उस केस में I one plus I two plus I three will be equal to I, जो कि यहाँ पे लिखे हैं। फिर इस आई को भी यहाँ शिफ्ट कर दो तो I one plus I two plus I three minus I will be equal to zero. इसी को ही हम लोग Kirchoff's लॉ बोलते हैं या फिर Kirchoff's Rule बोलते हैं। इसका ये मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है जो भी यहाँ पे देखिए। तो according to Kirchhoff the algebraic sum of current flowing in any point or junction of a current of a circuit is equivalent to the sum of current flowing out of that path or junction. ये क्या बोल रहा है कि अलजेब्रिक सम ऑफ करंट, जो करंट जो है वो फ्लो हो रहा है किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, वो उसके इक्वल होगा कि जितना करंट जो है वो उस सर्किट से आउट हो रहा है, बाहर जा रहा है निकल करके। Now there is no storage of current at any point in the circuit. उस पूरे सर्किट में कहीं पे भी जो करंट है वो क्या होता है, स्टोर नहीं हो रहा है किसी एक पॉइंट पे। जैसे हम लोग यहाँ से डेविएट कर रहे थे ना आई को, ठीक है, अगर इस पूरे को इस टाइप से आप कम, कंबाइन करो तब उस केस में क्या बोल रहा है कि किसी एक पॉइंट पे जितना करंट यहाँ के डेविएट हुआ था वापस आकर के उतना का पूरा का पूरा यहाँ कंबाइन होकर के आपको ऑब्टेन हो जाता है। यानी कि यहाँ पे जो आई का वैल्यू था और यहाँ पे जो आई का वैल्यू है वो सिमिलर है, कोई भी करंट यहाँ पे स्टोर नहीं हुआ है। और वहीं पे जो करंट है वो क्या है, कॉन्स्टेंटली फ्लो होते रह रहा है। तो this rule of Kirchhoff is according to with the law of conservation of charge. Law of conservation of charge क्या बोलता है कि चार्ज ना तो क्रिएट हो रहा है और ना ही डिस्ट्रॉय हो रहा है। तो ये इस रूल को पूरा पूरा सेटिस्फाई, ये रूल जो है वो पूरा पूरा इस लॉ को सेटिस्फाई करता है। और ये जो है वो फर्स्ट रूल है किरचॉफ का, जिसको कि जंक्शन और नोडल रूल भी बोलते हैं। नेक्स्ट अब इसके बाद एक डिस्कशन दिया है, वो क्या वजह है कि जो ओल्ड स्टाइल स्ट्रिंग होते हैं, फेस्टिवल लाइट्स जो रहते हैं, वहाँ पे जो सारे बल्ब्स एक साथ हैं वो सीरीज़ में कनेक्टेड रहते हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि अगर एक सिंगल बल्ब अगर फ्यूज़ हो गया तो पूरा का पूरा स्ट्रिंग जो है वो मैल फंक्शन करने लगता है। तो अभी जस्ट हम लोग पढ़े Series Combination में क्या होगा, कोई एक सिंगल कंपोनेंट भी अगर वहाँ पे मैल फंक्शन करने लगे तो पूरा का पूरा सीरीज़ में क्या होता है, करंट फ्लो होना बंद हो जाता है और इसीलिए पूरा का पूरा स्ट्रिंग वहाँ पे ग्लो होना बंद हो जाएगा। और दूसरा चीज़, if an appliance in a home are connected in series what would happen. अगर हमारे घर में जितने भी अप्लायंसेस हैं उन सबको सीरीज़ में कनेक्ट कर दें तो क्या होगा, तो सेम चीज़ सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे तो अगर एक भी अप्लायंस मैल फंक्शन करने लगा तो सारे अप्लायंसेस जो हैं वो बंद हो जाएंगे। नेक्स्ट है, if two wires made up of same material, one thick and other thin, are connected in an equivalent source of current, then in which wire would the current flow more freely. Current कौन से वायर में फ्रीली मूव होगा और क्यों होगा, रीज़न पूछ रहा है। क्योंकि दो वायर लिए हैं और दोनों सेम मटेरियल का है, बस डिफरेंस क्या है तो एक थिक है और दूसरा थिन है। अब हम लोग को पता है करंट उसमें फ्रीली फ्लो होगा जहाँ पे रेजिस्टेंस जो है कम ऑफर हो, अब रेजिस्टेंस जो है वो थिकनेस पे कैसे डिपेंड होता है, तो जैसे जैसे हम लोग थिकनेस बढ़ाते हैं रेजिस्टेंस जो है वो कम हो जाता है। तो अगर थिन वायर हम लोग ले रहे हैं तो रेजिस्टेंस ज़्यादा ऑफर करेगा, और अगर थिक वायर ले रहे हैं तो रेजिस्टेंस कम ऑफर करेगा। वो जितना कम रेजिस्टेंस उतना फ्रीली करंट फ्लो होगा। ये हम लोग सेकेंड वाले पार्ट में बहुत डिटेल में पढ़े हैं, ठीक है, कि रेजिस्टेंस कैसे डिपेंड हो रहा है, इसलिए थिक वायर में ज़्यादा करंट फ्लो होगा। तो इसका आंसर हो गया आपका थिक वायर, और रीज़न होगा कि वो लेस रेजिस्टेंस जो है वो ऑफर करता है। नेक्स्ट है the value of two resistors in a series is in a ratio one is to four and a ten ampere current is flowing in the circuit. If the two resistors are combined in parallel circuit then calculate the ratio of current flowing through the resistors. यानी कि दो रेजिस्टर्स को सीरीज़ में कंबाइन किए हैं, दोनों रेजिस्टर को वैल्यू एग्जैक्ट तो नहीं दिया है लेकिन वन इज टू फोर के रेशियो में है और टेन एम्पियर का करंट वहाँ से फ्लो हो रहा है। अब सेम चीज़ को सीरीज़ के जगह हम लोग पैरेलल पे कंबाइन कर दें तब वहाँ से कितना करंट जो है वो फ्लो होगा। तो अभी जस्ट इसी वाले वीडियो में हम लोग पढ़े Series Combination में करंट को क्या करेंगे हम लोग, तो वहाँ पे वैल्यूज़ में आप पहले रेजिस्टेंस निकालोगे R one plus R two plus R three करके, और फिर आप आई का वैल्यू वहाँ से फाइंड करेंगे किसके अकॉर्डिंग, तो Ohm's Rule के अकॉर्डिंग, जहाँ पे हम लोग पढ़े थे V equals to I R। तब इसके अकॉर्डिंग आई का क्या फार्मूला हो जाएगा, I will be equal to V upon R। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ से आप यहाँ पे निकाल लोगे पहले क्या Series Combination में वैल्यू, एंड उसके बाद उसका यूज़ करके आप निकालेंगे सेम वैल्यू को पैरेलल के लिए। इसको सॉल्व करके देखिएगा इस वाले क्वेश्चन को। नेक्स्ट अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल क्वेश्चंस दिए हुए हैं यहाँ पे, सॉल्व एग्जाम्पल्स हैं। Answer the following questions pertaining to the circuit diagram given alongside. तो यहाँ पे एक सर्किट डायग्राम दिया हुआ है और इससे रिलेटेड दो क्वेश्चंस यहाँ पे दिए हुए हैं, ए एंड बी, इसको आपको आंसर करना है। फर्स्ट है कि आपको इस सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो है वो निकालना है। अब इस सर्किट में आपको दिख रहा है कि ये जो पहला वाला है ये आर वन जो है वो यहाँ पे दिख रहा है आपको, उसके बाद यहाँ पे ये आर टू और ये आर थ्री है। आर टू और आर थ्री जो है वो पैरेलल में कंबाइन है, तो Parallel combination के लिए क्या निकालेंगे हम लोग, वन अपॉन आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, one upon R two plus one upon R three. तो आर टू और आर थ्री का वैल्यू एट और ट्वेल्व है, तो एट और ट्वेल्व हम लोग पुट करेंगे, इसका एल सी एम निकालेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा। तो इसके एल सी एम से जो ट्वेंटी फोर आया वो लिख दिए और ये थ्री और टू हो जाएगा, पूरा ऐड करेंगे तो फाइव बाई ट्वेंटी फोर। अब उस केस में क्या है आपको पता है कि वन अपॉन आर का वैल्यू फाइव बाई ट्वेंटी फोर आया है, तो अगर इसको मैं फ्लिप करूँ तो वैसे ये भी फ्लिप हो जाएगा, तो R will be equal to R will be equal to twenty five upon twenty four upon five, यानी कि फोर पॉइंट एट ओम आ रहा है। सेकेंड वाला बोला है total current flowing in the circuit. अब इस सर्किट में करंट कितना फ्लो हो रहा है, तो हम लोग को पता है करंट का फॉर्मूला क्या होता है। यहाँ देखो करंट का फॉर्मूला होता है, अभी जस्ट हम लोग देखे थे V equals to I R, तो I will be equal to V upon R, ठीक है। तो उस केस में करंट V अपॉन आर लिखना है, तो V क्वेश्चन में दिया हुआ है, वोल्टेज का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है यहाँ पे।
ये देखो वी का वैल्यू यहाँ पे सिक्स दिया हुआ है और आर हम लोग कैलकुलेट किए फोर पॉइंट एट आया, तो आई का वैल्यू हो जाएगा six upon four point eight, sorry four point eight नहीं आया, पूरा कैलकुलेट किए जब यहाँ पे तो कितना आया है, पूरे सीरीज़ में देखना है ना आपको। यहाँ पे हम लोग निकाले थे इसका आया था फोर पॉइंट एट, ये वाला भी तो कनेक्टेड है तो इसका वैल्यू है सेवन, और इन दोनों को कैलकुलेट करके आया फोर पॉइंट एट। अब ये और पूरे के निकालने के बाद जो नेक्स्ट वैल्यू आया है वो दोनों सीरीज़ में हो जाता है और सीरीज़ के लिए दोनों आर का वैल्यू ऐड किया जाता है, तो सेवन प्लस फोर पॉइंट एट करेंगे तब यहाँ पे आर का वैल्यू कितना आएगा, सेवन प्लस फोर पॉइंट एट किए तो इलेवन पॉइंट एट आया है। अब आई में पुट करेंगे वी अपॉन आर, तो ये वी का वैल्यू सिक्स और आर का वैल्यू इलेवन पॉइंट एट, तो ये निकल के आया करंट। आई होप आपको यहाँ तक ये समझ में आया है। नेक्स्ट टॉपिक है thermal effect of electric current, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thanks for watching and please do subscribe if you are new to our channel, and if you want to stay connected with us then join the Telegram link given in description.